अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. I hope आप सब बिल्कुल ठीक ठाक हैं। और आज मैं जा रही हूँ एक बहुत ही फ़ेमस यहाँ के indian resturant, और यहाँ का इनवाइट मुझे एक बार पहले भी आया था और मैंने आप लोगों के साथ इनका लिमिटेड टाइम मेन्यू शेयर किया था और आज भी इन डिटेल में आपके साथ यहाँ की सारी चीज़ें शेयर करना चाह रही हूँ। इस बार का मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा था और यहाँ पे आज हम आए थे turki square. इस बिल्डिंग के पास से मैं जब भी गुज़रती थी तो मैं हमेशा यही प्लान करती थी कि यहाँ पे एक बार ज़रूर आना है, बट फॉर सम रीज़न हम यहाँ पे नहीं कभी भी आ सके। और आज मुझे क्योंकि एक indian resturant से इनवाइट आया है तो वहाँ पे जाके मैं आपको दिखाऊंगी। सबसे पहले मैं आपको दिखा देती हूँ ये सारी जगह। यहाँ पे और भी काफ़ी रेस्टोरेंट्स बने हुए हैं और बहुत ही खूबसूरत जगह है। Riyadh में इस तरह की काफ़ी स्पेस है जहाँ पे इस तरह के छोटे-छोटे रेस्टोरेंट्स और कैफ़ेज़ बनाए गए हैं। आगे की वीडियोस में मैं वो भी आप लोगों के साथ शेयर किया करूँगी। आज का इनवाइट आया हुआ था मुझे Zafran indian bistro से। अगर आप Riyadh में रहते हैं तो आपको इस रेस्टोरेंट का ज़रूर पता होगा। और यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ यहाँ का सारा आउटडोर जो अरेंजमेंट हुआ हुआ है। यहाँ पे आज मैं इनका तवा स्पेशल ट्राई करने आई हूँ जो कि इनका लिमिटेड टाइम मेन्यू है और इसमें डिफरेंट किस्म की चीज़ें इन लोगों ने इंट्रोड्यूस करवाई हैं। सबसे पहले ये welcome drinks मिली थी हम, और साथ ही मैं यहाँ का डेकोर भी आप लोगों को दिखाऊँ। ये डिफरेंट किस्म के एक्टर्स की पिक्चर्स थी जिसको इन लोगों ने इस तरह डिज़ाइनिंग में लगाया हुआ था और एम्बियंस बहुत अच्छा है इस जगह का। और यहाँ पे सबसे पहले कॉम्प्लीमेंट्री आपको मिलते हैं ये पापड़ और साथ ये तीन चटनियाँ जो कि बहुत ही मज़े की लगती हैं। तवा स्पेशल मेन्यू में इनके है रॉयल लैम्ब शैंक जो कि हमें बहुत पसंद आया था और इसके ऊपर जो इन्होंने ये सॉस डाली थी और साथ ही सिजलिंग प्लेट में आपको सर्व होता है, बहुत ही मज़े का है। अगर तो आप लोगों ने अभी तक ट्राई नहीं किया तो ज़रूर ट्राई करें। सेकेंड डिश जो हमने ऑर्डर की थी वो दिल्ली तवा मुर्ग चटपटा थी और वो भी बहुत मज़े की थी। स्पाइसेस बहुत ही नॉर्मल थे और बहुत अच्छे थे। मुझे ज़्यादा स्पाइसी खाना पसंद भी नहीं है। और इंडियन खाने मैंने जहाँ भी इससे पहले ट्राई किए हैं उन सब में मेरा फेवरेट यही है। बाकियों की प्राइस काफ़ी कम है, ये थोड़ा सा प्राइसी है लेकिन काफ़ी फ्लेवरफुल खाना है इन लोगों का। और साथ हम लोगों ने ड्रम स्टिक्स और साथ ये चिकन टिक्का बिरयानी ऐड की थी और बहुत ही मज़े का था ये लिमिटेड टाइम मेन्यू इन लोगों का। और हम लोगों का फेवरेट जो था वो लैम था। इससे पहले हमने इतना मज़े का लैम नहीं ट्राई किया। और साथ इनके जो ये तंदूरी रोटी होती है ये भी बहुत मज़े की होती है। तो मैं यही रिकमेंड करूँगी कि अगर आप लोगों ने इससे पहले ये सारी डिशेस नहीं ट्राई की हुई तो एक बार जाके ज़रूर ये ट्राई करें, बहुत ही मज़े का खाना है।
अपने चैनल पे अब सेल्स के साथ साथ मैंने फ़ूड रिव्यूज़ भी दिखाना स्टार्ट किए हुए हैं और आगे चल के कुछ फेमस इटालियन रेस्टोरेंट्स के रिव्यूज़ भी आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। So stay tune to my channel. और यहाँ पे एंड में हम लोगों ने मंगवाई थी इनकी कुल्फ़ी। इस रेस्टोरेंट की बाकी डिशेस की तरह इनकी कुल्फ़ी का टेस्ट भी बहुत डिफरेंट था, मुझे बहुत अच्छी लगी। देखने में मुझे नहीं लग रहा था कि इसका टेस्ट कुछ इतना डिफरेंट होगा कि ये इतनी एक्सपेंसिव क्यों है, लेकिन वाकई में बहुत अच्छी थी। और ये कुछ चीज़ें हम लोगों ने बस पैक करवा ली थी जितना हम लोगों से यहाँ खाया गया। और साथ ही ये ब्रांच मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ, बहुत ही खूबसूरत ब्रांच है, एम्बियंस बहुत अच्छा है। तो आप लोग इनका लिमिटेड टाइम मेन्यू ट्राई करिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को कैसा लगा। बाकी मैं आपको ये सारी जगह दिखा देती हूँ। आजकल Riyadh में मौसम भी बहुत अच्छा हो गया और ये मौसम Riyadh में आउटडोर सिटिंग के लिए बहुत अच्छा है।
विक्टोरिया सीक्रेट पे ऑफ़र लगी हुई है और काफ़ी टाइम बाद मैंने बाथ एंड बॉडी के अलावा क्रीम ली है और ये वाली जो मैंने क्रीम इनकी बाई की है शिमर में है और जो ये वाली है काफ़ी अच्छी इनकी भी आ, मुझे इनकी स्मेल ज़्यादा अच्छी लगती है, लेकिन बहुत टाइम से इनकी ऑफ पे नहीं लग रही थी, लेकिन ये दोनों मुझे बहुत अच्छी लगी हैं। तो ये फिफ्टी रियाल में इनकी कोई भी मिस्ट और क्रीम्स मिल रही हैं।
नेक्स्ट डे अब मैं ब्रेकफास्ट में ज़ाफ़रान से जो टेक अवे करवा लिया था वो चीज़ें सारी ट्राई करूँगी। और मुझे कल भी ये बहुत मज़े का लगा था, लेकिन जो असल टेस्ट आता है मुझे हमेशा जब मैं घर में कुछ टेक अवे करवा के लेके आती हूँ तो मुझे सही तरह से उनके फ्लेवर्स की समझ आती है। तो अभी बस ब्रेकफास्ट में ये खाऊंगी। और ये कुछ चीज़ें थी जो वहाँ पे हमारे लेफ़्ट ओवर्स थे तो ये हम लोग साथ ले आए थे। बिरयानी भी मुझे बहुत अच्छी लगी थी, वरना नॉर्मली मुझे बाहर की बिरयानी अच्छी नहीं लगती। और ये मुझे एक और रिसीव हुआ है पर्सल का पावर जेल, और ये ये भी मुझे रिव्यू के लिए रिसीव हुआ। इससे पहले जो मुझे अबाए के लिए हुआ था रिसीव वो बहुत ही अच्छा था और मैंने अपने अबायाज उससे धोए थे, काफ़ी अच्छी स्मेल आ गई थी उसके बाद मेरे अबाया से और काफ़ी नीट भी हो गए थे। तो अब ये वाला मुझे छोटे साइज़ में रिसीव हुआ है और इससे अब मैं कपड़े वॉश करके देखूंगी और ये भी काफ़ी अच्छा है। नॉर्मली हम लोग ज़्यादातर वही सिंपल टाइड और एरियल और इन्हीं से ही कपड़े वॉश करते हैं, लेकिन ये एक डिफरेंट चीज़ थी तो ये भी ट्राई करूँगी और आप लोगों के साथ शेयर करूँगी।
Zafran की जो सबसे ज़्यादा पसंद है वो मुझे इनकी रोटी बहुत पसंद है और बहुत ही मज़े का इनका ये बटर नान टाइप चीज़ होती है। तो मैं अभी ये गरम करूँगी और यही अपने ब्रेकफास्ट में खाऊंगी।
और ये मैंने लास्ट टाइम बाई किए थे, मुझे बहुत ही अच्छे लगे हैं, तो मैं अब ये वाले ले रही हूँ।
ग्रॉसरीज़ में मैं जब भी कुछ डिफरेंट बाय करती हूँ तो आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करती हूँ। और इस बार मैं मैकडॉनल्ड्स का ब्रेकफास्ट घर में ट्राई करना चाह रही हूँ, जिसके लिए मैंने ये हरफी के चिकन पैटीज़ ले लिए हैं। आप कोई भी बर्गर पैटीज़ ले सकते हैं और साथ जो इसकी मेन चीज़ है वो इनके बंस हैं। मैं इंग्लिश मफ़िन्स ले रही हूँ और ये तमीमी से मिलते हैं और ये इसके साथ मैंने पहले भी ट्राई किए थे और नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों के साथ home made McDonald's breakfast share करूँगी। अपनी एक वीडियो में आप लोगों के साथ मैंने शेयर किया था कि मैकडॉनल्ड्स के कुछ पॉइंट्स बन जाएं तो इस तरह का आपको टम्बलर फ्री मिलता है। तो हमारे कुछ पॉइंट्स बने हुए थे तो ये भी हम लोगों ने एक ले लिया और अच्छी क्वालिटी का है ये। आई होप कि आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।